एक बार एक बार लोहे की दुकान में अपने पीता के साथ काम कर रहे एक बालक ने अचाना की अपने पीता से पुछा पिता जी इस दुनिया में मानुस ची क्या कीमत होती है पिता जी एक छोटे से बच्चे से ऐसा गंभीर सवाल सुन कर हैरान रह गये फिर वे बोले बेटे एक मानुस्य की कीमत आंकना बहुत मुश्किल है वो तो अनमोल है बालक क्या सभी उतने ही कीमती और महत्पूर्ण है पिता जी हाँ बेटे बालक कुछ पल्ले पड़ा नहीं है उसने फिर सवाल किया तो फिर इस दुनिया में कोई गड़िब तो कोई अमीर क्यों है किसी की कम इजद तो किसी की ज़्यादा क्यों है सवाल सुनकर पिता जी कुछ देर तक सांत रहें और फिर बालक से स्टोर रूम में पड़ा एक लोहे का रड़ लाने को कहा रड़ लाते ही पिता जी ने पूछा इसकी क्या किमत होगी बालक लगभग तीन सो रूपए पिता जी अगर मैं इसके बहुत से छोटे छोटे कील बना दूँ तो इसकी तो इसकी किमत क्या हो जाएगी बालक कुछ देर सोच कर बोला तब तो ये और महांगा बिकेगा लगभग एक हचार रूपए का पिता जी अगर मैं इस लोहे से घड़ी के बहुत साड़े एस्पिरिंग बना दू तो बालक कुछ देर सोचता रहा और फिर एकदम से उस्ता होकर बोला तब तो इसकी कीमत बहुत जादा हो जाएगी पिता जी उसे समझाते हुए बोले ठीक इसी तरह मानुस की किमत इसमें नहीं होए कि अभी ये क्या है बलिक इसमें कीक वो अपने आप को क्या बना सकता है बालक अपने पिता जी की बात समझ चुका था